Hello everyone, welcome to my channel. तो आज मैं आप लोगों के साथ ये वाला मेकअप लुक शेयर करने वाली हूँ जिसको मैंने क्रिएट किया है wedding guest के लिए। आप इस तरह का मेकअप लुक अपने फ्रेंड के वेडिंग पे कैरी कर सकते हैं। अगर आपकी सिस्टर की वेडिंग है तो भी आप इस तरह का मेकअप लुक कर सकते हैं और आप अपनी ड्रेस के अकॉर्डिंग अपने आई शेडो और लिपस्टिक को भी कस्टमाइज़ कर सकते हैं। और मैंने जितने भी प्रोडक्ट्स यहाँ पे यूज़ किए हैं सारे के सारे बहुत ही ज़्यादा अफोर्डेबल हैं। बेसिकली मैं जितने भी प्रोडक्ट्स अपने वीडियो में यूज़ करते हैं करती हूँ सब बहुत ही ज़्यादा अफोर्डेबल होते हैं। तो I hope आप लोगों को ये वीडियो पसंद आएगा। पसंद आए तो लाइक ज़रूर कीजिएगा। आप मुझे इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं। मेरा इंस्टाग्राम हैंडल है Fem Style two one two. So let's begin the video.
So first of all I am using N Y Bae primer. तो ये सिलिकॉन बेस्ड प्राइमर है। बेसिकली इसको कोई भी स्किन टाइप वाले यूज़ कर सकते हैं। तो मैंने इसको इस तरह से अपने फेस पे स्प्रेड कर दिया है। अपने आईज़ के ऊपर भी अप्लाई करूँगी, नेक पे भी अप्लाई करूँगी। अगर आपको कहीं पे भी पोर्स के इशू हैं तो वहाँ पे आप अच्छी तरह से प्राइमर को अप्लाई कीजिए। ये आपके पोर्स को अच्छी तरह से ब्लर आउट कर देता है और आपको एक बहुत ही अच्छा सा इवन सा स्किन प्रोवाइड करता है। नेक्स्ट मैं यहाँ पे यूज़ कर रही हूँ स्टे क्वर्की का ऑरेंज करेक्टर। तो यहाँ पे जो है आ, मैंने करेक्टर यूज़ किया है जो कि बिल्कुल ऑप्शनल है। अगर आपके डार्क सर्कल्स नहीं हैं तो आप करेक्टर स्किप कर सकते हैं, बट अगर आपकी डार्क लाइक सर्कल्स है तो आप जो है कोई भी कलर का करेक्टर यूज़ कर सकते हैं अकॉर्डिंग टू योर डार्कनेस। तो मैंने यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा लाइट सा ऑरेंज शेड अप्लाई किया है। फिर मैंने यहाँ पे एच आर के पैलेट से ये ब्लैक वाला शेड को इस तरह से पिक करके अपने आईब्रोज़ को फिल किया है। तो अगर आपके पास कोई भी आईब्रो के लिए प्रोडक्ट नहीं है तो आप इस तरह से आई लाइक आई शेडो की हेल्प से भी अपने आईब्रोज़ को फिल इन कर सकते हैं। But you have to be very very careful क्योंकि आपको बहुत ही लाइटली स्ट्रोक्स बनाने हैं अपने आईब्रोज़ के अकॉर्डिंगली। उसके बाद मैंने यहाँ पे स्टे क्वर्की का सेम सॉरी स्विस ब्यूटी का सेम कंसीलर पैलेट यूज़ किया है। इन दोनों शेड को मिक्स करके मैं अपने आईलिड पे इस तरह से अप्लाई करूँगी और अपने आई मेकअप के लिए एक you know even सा लाइक बेस प्रोवाइड करने वाली हूँ। तो अगर आप इस तरह से कंसीलर अप्लाई कर लेते हैं तो आपको ट्रस्ट मी बहुत ही अच्छी तरह से कलर विजिबल होंगे और उसका जो एक्चुअल कलर है, जो इफेक्ट है, वो बिल्कुल पॉप आउट हो करके आता है। उसके बाद मैंने यहाँ पे एच आर के पैलेट में से ये ग्रीन कलर का शेड पिक करके अपनी क्रीज पे अप्लाई किया है। तो अगर आपकी जो ड्रेस है वो कोई डिफरेंट कलर की है तो आप कोई भी डिफरेंट कलर यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं सेम टेक्निक की हेल्प से। तो इस तरह से मैंने क्रीज पे इसको डिपॉजिट कर लिया है और डिपॉजिट जो जब हम करेंगे तो बहुत बार ऐसा होता है कि कलर जो है एक बार में बिल्कुल नहीं आता, तो आप इसको दो से तीन बार करके भी डिपॉजिट कर सकते हैं। फिर मैंने यहाँ पे येलो शेड को पिक करके इस तरह से कलर को ब्लेंड आउट किया है सो that जो भी हार्शनेस है वो थोड़ा सा ब्लर आउट हो जाए। तो आप यहाँ पे कोई भी लाइट शेड की हेल्प से इस तरह से इसको लाइक स्मूदन कर सकते हैं, थोड़ा सा ब्लेंड कर सकते हैं।
इससे आपका आई मेकअप लुक कंप्लीट लगता है। तो इस तरह से इसको हम अच्छी तरह से ब्लेंड कर लेंगे। फिर मैंने एक कंसीलर की हेल्प से इस तरह से कट क्रीज ड्रॉ किया है। तो आप इजीली इस तरह से ड्रॉ कर सकते हैं अगर आपकी प्रैक्टिस है तो। और अगर प्रैक्टिस नहीं है तो अगर आप ग्रेजुअली इस तरह से कट क्रीज ड्रॉ करेंगे तो आपको भी हैबिट हो जाएगी। तो इस तरह से मैंने एक कट क्रीज ड्रॉ कर लिया है। सेम ग्रीन शेड को मैंने आउटर वी पे प्लेस किया है और अपने आई मेकअप लुक को अब बस कंप्लीट करने के लिए मैं यहाँ पे इसको फुलर सा आई लुक प्रोवाइड कर रही हूँ। आप यहाँ पे चाहे तो कोई भी डार्क कलर भी अप्लाई कर सकते हैं सो that इसमें थोड़ा सा इंटेंसिफाई लुक हो जाए और बहुत ही अच्छा सा लाइक आपका आइज़ जो है वो पॉपअप होकर के बाहर आता है। तो इस तरह से मैंने इसको ब्लेंड आउट कर दिया है और आप देख सकते हैं कि इसकी इंटेंसिटी किस तरह की है। फिर मैंने एक मेकअप फिक्सर को इस तरह से अपने ब्रश पे स्प्रे कर लिया है और यहाँ पे मैं यूज़ कर रही हूँ एक येलो शेड। तो येलो शेड को मैंने पिक करके इस तरह से लाइक डिपॉजिट किया है और साथ ही साथ मैंने ग्रीन ग्रीन शेड के साथ इसको हल्का सा ब्लेंड किया है। तो मैं यहाँ पे पूरे अपने आईलिड पे अप्लाई नहीं कर रही हूँ, जस्ट मिडिल पे मैंने इसको थोड़ा सा अप्लाई किया है। आप यहाँ पे अगेन कोई भी डिफरेंट शेड ले सकते हैं। तो थोड़ा सा ग्रेजुअली इसको बिल्ड करेंगे क्योंकि एक बार में कलर आना इम्पॉसिबल है। बहुत कम ही शेड्स ऐसे होते हैं जो एक बार में आपको बहुत ही अच्छा सा इफेक्ट प्रोवाइड कर दें। जनरली आपको दो से तीन बार इसको बिल्ड इन करना पड़ सकता है। मैंने यहाँ पे ब्लू हेवन का ये ग्लिटर यूज़ किया है और इसको मैं इनर कॉर्नर पे थोड़ा सा प्लेस करके जस्ट अपने फिंगर की हेल्प से ब्लेंड आउट कर दूंगी सो that एक you know थोड़ा सा शाइन आ जाए मेरे इनर कॉर्नर पे, क्योंकि मैंने वहाँ पे कोई भी कलर अप्लाई नहीं किया है। मैं उसको बिल्कुल प्लेन एज इट इज़ रखना चाहती थी। बट अगर आप कोई भी ग्लिटर वहाँ पे अप्लाई कर लेंगे देन ट्रस्ट मी आपका जो आई मेकअप लुक है ना वो थोड़ा सा डिफरेंट उसमें लुक आ जाता है। नेक्स्ट मैंने यहाँ पे यूज़ किया है लैक्मे का आई लाइनर। तो ये काफ़ी ज़्यादा अफोर्डेबल लाइनर है, जस्ट वन ट्वेंटी रुपीज़ का है एंड मुझे ये बेहद पसंद है, बहुत ही अच्छा सा मैट फिनिश प्रोवाइड करता है। तो मैंने यहाँ पे एक विंग ड्रॉ किया है जो कि बिल्कुल भी बोल्ड नहीं होगा, एक सिंपल सा विंग मैं ड्रॉ कर रही हूँ। और उसके बाद मैं यहाँ पे फाउंडेशन के लिए यूज़ करूँगी लैक्मे का इनविजिबल फाउंडेशन। इसमें मेरा शेड है ज़ीरो टू। ट्रस्ट मी मुझे ये फाउंडेशन अफोर्डेबल रेंज में बहुत ही ज़्यादा पसंद है क्योंकि फिनिश इसकी काफ़ी ज़्यादा अच्छी आती है। ये आपको एक you know sheer coverage provide करती है, बट अगर आप इसको बिल्ड करेंगे तो ये आपको एक मीडियम कवरेज भी प्रोवाइड कर सकती है। तो मैंने एक्चुअली इसको दो बार अपने फेस पे अप्लाई किया था क्योंकि फर्स्ट टाइम में इसने मुझे बहुत ही शीयर सा कवरेज प्रोवाइड दिया था। जब मैंने इसको दो बार अप्लाई कर लिया उसके बाद मैं इसके ऊपर अप्लाई कर रही हूँ यहाँ पे मेबलिन का एज रिवाइंड कंसीलर। तो ये बहुत ही अच्छा कंसीलर है, ये आपको एक हाई कवरेज प्रोवाइड करता है। तो अगर आप कोई भी मीडियम कवरेज की फाउंडेशन अप्लाई करते हैं तो आप इस तरह का high coverage coverage concealer apply कर लीजिए। आपकी जितनी भी डार्कनेस है फेस पे वो हाइड हो जाएगी और आपका जो मेकअप है वो बहुत ही ज़्यादा नेचुरल भी लगेगा।
तो इस तरह से मैंने इसको ब्लेंड किया है। जहाँ कहीं पे भी मुझे डार्कनेस थी मैंने वहाँ पे थोड़ा थोड़ा इसको अप्लाई कर लिया है और अच्छी तरह से इसको मैं ब्लेंड करके स्प्रेड करूँगी। थोड़ा सा टाइम टेकिंग प्रोसेस है बट ट्रस्ट मी लुक आपको बहुत ही अच्छा मिल जाता है। उसके बाद मैंने यहाँ पे ब्लू हेवन का लूज़ पाउडर अपने फेस पे अप्लाई किया है। तो मैं इसको जस्ट वहीं अप्लाई करूँगी जहाँ पे मैंने कंसीलर अप्लाई किया है, सो दैट मेरे कंसीलर में किसी भी तरह की क्रीज ना पड़े। और मैंने यहाँ पे डैम ब्यूटी ब्लेंडर की हेल्प से ही इसको बिल्ड किया है एंड आपको डिफरेंस यहीं पे देखने को मिलेगा कि इंस्टेंटली मेरे जितने भी अंडर आई एरिया है सब बहुत ही अच्छी तरह से ब्राइटन अप हो गई है। नेक्स्ट मैंने यहाँ पे मेबलिन का मस्करा यूज़ किया है और मैंने यहाँ पे फॉल्सीज भी अप्लाई किए हैं जो कि बिल्कुल ऑप्शनल है, आप चाहें तो अप्लाई कर सकते हैं, अगर आपको बिल्कुल भी मन नहीं है तो आप इसको स्किप कर सकते हैं। नेक्स्ट मैंने यहाँ पे फेसेस का काजल अपने लिड्स पे अप्लाई किया है, सॉरी वाटर लाइन पे अप्लाई किया है। और मैंने जो है इसको कंप्लीट लुक देने के लिए यहाँ पे इस पिंक शेड को थोड़ा सा पिक करके अपने काजल के साथ ब्लेंड कर दिया है, सो दैट मेरे आईज़ में थोड़ा सा एक पिंक का हिंट भी आ जाए, क्योंकि मेरे कुर्ती में एक you know pink colour के छोटे छोटे फ्लावर्स बने हुए हैं। और ये बिल्कुल ऑप्शनल है, आप चाहें तो यहाँ पे ब्लैक कलर को लेकर के स्मज आउट कर सकते हैं। मैंने यहाँ पे पिंक शेड यूज़ किया है। फिर मैं यहाँ पे एक गोल्डन ग्लिटर यूज़ कर रही हूँ जो कि मैंने local market से परचेज़ किया था और जहाँ पे मैंने कट क्रीज ड्रॉ किया है बस वहाँ पे इसको थोड़ा सा लाइन अप कर दूँगी सो दैट मेरा जो आई मेकअप लुक है वो थोड़ा सा अच्छा लगे एंड थोड़ा सा पॉप आउट हो जाए। तो इस तरह से आप इसको ड्रॉ कर सकते हैं। थोड़ा सा आपको केयरफुल रहने की ज़रूरत है। और मैंने इसको थोड़ा सा अपने इनर आई पे भी अप्लाई किया है, इससे जो है इंस्टेंटली आपके आईज़ ब्राइटन अप हो जाएंगे and trust me this looks so gorgeous. तो इस तरह से मैंने इसको अप्लाई कर लिया है। नेक्स्ट मैंने यहाँ पे नीका के का कॉन्टोर पैलेट में से ये डार्क शेड को पिक करके अपने चीक्स की कॉन्टोरिंग की है, जॉ लाइन, इवन अपने नोज़ की भी कॉन्टोरिंग की है। ये बिल्कुल आपके फेस का लुक चेंज कर देती है। This is a game changer. ये आपको जो है बहुत ही अच्छा सा चिजल सा फेस का लुक प्रोवाइड करती है। तो आप देख सकते हैं मैंने इस तरह से अपने जॉ लाइन पे भी इसको अप्लाई किया है। आपको बिल्कुल लाइटली इसको पिक करके अपने फेस पे अप्लाई करना है, ब्लेंड करना है। एक बार में बिल्कुल भी ज़्यादा प्रोडक्ट ना लें क्योंकि उसके बाद क्या हो जाता है ना, हैंडल करना थोड़ा मुश्किल हो जाता है एंड बिल्कुल आर्टिफिशियल वाला लुक आ जाता है। इसलिए बिल्कुल लाइटली लेकर के इसको इस तरह से आप ब्लेंड करते जाइए। अगर आपको प्रोडक्ट की ज़रूरत है तो आप दोबारा भी इसको पिक करके अप्लाई कर सकते हैं। एंड मैंने आपको डिफरेंस भी दिखा दिया है कि किस तरह का फील होता है। फिर मैंने यहाँ पे मैक्स एंड मोर की हाइलाइटर पैलेट में से ये सारे शेड्स को पिक करके एज अ ब्रॉन्जर अपने फेस पे अप्लाई किया है, क्योंकि wedding guest makeup लुक है तो इस तरह का काफ़ी अच्छा ब्रॉन्जर मुझे लगता है। अगर आप अप्लाई कर लेते हैं पार्टीज़ में तो बिल्कुल शाइनी सा आपका फेस हो जाता है। एंड ड्राई स्किन वालों को बिल्कुल इस तरह से अप्लाई करना चाहिए, आपके फेस पे एक अलग सी ग्लो आ जाती है।
फिर मैंने यहाँ पे लैक्मे नाइन टू फाइव का blush book shade as a blush अपने फेस पे अप्लाई किया है। Lipstick as compare to powder blushes ज़्यादा देर तक टिकती है, मैंने ये बात बहुत बार आप लोगों के साथ शेयर किया है एंड ये मुझे कंपैरेटिवली थोड़ा ज़्यादा नेचुरल लगता है। तो इस तरह से पहले मैंने इसको अपने हैंड पे you know थोड़ा सा रब कर लिया एंड एक ब्लेंडर की हेल्प से इस तरह से उसको पिक करके अप्लाई कर रही हूँ सो दैट ये थोड़ा सा नेचुरल रहे और बिल्कुल भी ज़्यादा मेरे फेस पे ना आए। फिर मैंने सेम पैलेट में से मैक्स एंड मोर के पैलेट में से इस शेड को एज अ हाइलाइटर यूज़ किया है। Trust me this looks so gorgeous. मुझे पर्सनली ये हाइलाइटर बहुत ही ज़्यादा पसंद है। ऑल्दो ये एक लोकल ब्रांड की हाइलाइटर है बट ये बहुत ही अच्छा फिनिश देती है, बहुत ज़्यादा नेचुरल लगता है। तो इस तरह से मैंने इसको अपने higher points of my face पे अप्लाई कर लिया है एंड ऑब्वियसली आप चाहें तो इसको अपने नेक लाइन पे भी अप्लाई कर सकते हैं, दैट्स टोटली योर कॉल। फिर मैंने यहाँ पे लिपस्टिक के लिए यूज़ किया है फेसेस का lip liner in the shade rose petal. तो इस तरह से मैंने अपने लिप्स को लाइन किया है एंड साथ ही मैं इसी शेड से फिल इन भी करूँगी क्योंकि मेरी कुर्ती पे पिंक कलर के फ्लावर्स हैं, इस वजह से मैंने पिंक शेड अप्लाई किया है। इट्स योर कॉल कि आपको कौन सा शेड अप्लाई करना है। तो मैंने जब अपने फेस पर सॉरी लिप्स पे इसको फिल इन कर लिया, इसके बाद मैं इसको थोड़ा सा न्यूड इफेक्ट देने के लिए स्टे क्वर्की का लिक्विड लिपस्टिक यूज़ कर रही हूँ in shade number one, so that जो लिपस्टिक है ये थोड़ा सा म्यूट हो जाए और बिल्कुल भी लाउड ना लगे। तो इस तरह से मैंने इसको थोड़ा थोड़ा इस तरह से अप्लाई करके लाइक मिक्स किया है एंड इसके साथ ही मेरा जो मेकअप लुक है ये कंप्लीट हो गया है। अब फाइनल टच के लिए मैं यहाँ पे ज्वेलरीज और एक बिंदी ऐड करूँगी क्योंकि बिंदी के बिना मेरा कोई भी लुक कंप्लीट नहीं होता है। तो ये ब्यूटीफुल से झुमकाज मैंने अपने local market से परचेज़ किए थे जस्ट फॉर रुपीज़ हंड्रेड। मैंने आप लोगों के साथ मेरा Esplanade का व्लॉग भी शेयर किया है, इनकेस अगर आपने चेक नहीं किया है तो ज़रूर चेकआउट कर लीजिएगा। तो मैंने उसमें बहुत सारे अपने लोकल ब्रांड्स के लाइक local market के प्रोडक्ट्स शेयर किए हैं। एंड लास्टली मैंने एक ग्रीन कलर की बिंदी अप्लाई की है and this is my final makeup look. Comment करके ज़रूर बताइएगा कि आपको ये वाला मेकअप लुक कैसा लगा। मैंने कोशिश की है कि इसको जितनी इजी तरीके से क्रिएट कर पाऊँ और आप लोगों के साथ शेयर कर पाऊँ, क्योंकि कई लोगों को मेकअप इस तरह का क्रिएट करने में काफ़ी प्रॉब्लम आती है। आई होप कि आपको ये वाला लुक पसंद आए आएगा।
Obviously you can customize this look according to your you know lehenga और आउटफिट। आप किसी भी तरह की jewellery कैरी कर सकते हैं जो भी आपको कंफर्टेबल लगे। आई होप कि वीडियो आप लोगों को पसंद आया होगा। तो यस, आज के लिए बस इतना ही। अब मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye, take care.